हरियाणा के तमाम जिलों में वोटिंग चल रही है। कहीं पर जरूर ये खबरें सामने आई कि जो मतदान है वो थोड़ा देरी से शुरू हुआ, कहीं पर ईवीएम खराबी की खबर सामने आई है। अब आपको सीधे ले चलते हैं पानीपत। पानीपत के समालखा में किस तरह का माहौल है वोटिंग को लेकर, किस तरह का मतदान कर रहे हैं लोग, कितनी कोशिश है कि मतदान केंद्र तक पहुंचे। जो हमारे संवाददाता हैं पानीपत से प्रदीप रेड्डू, वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। प्रदीप, क्या माहौल आप देख पा रहे हैं, कितने उत्साहित हैं वोटर पानीपत के? और यहां पानीपत से एक बूथ से भी खबर सामने आई थी कि ईवीएम में खराबी हुई थी, उसके बाद क्या वहां पर मतदान शुरू हो चुका है?
आ, कमल देखिए, उत्साह की बात करें तो मेरे पीछे यहाँ पर वोटर है, आप देख सकते हैं वो काफी देर से इंतजार में है कि दर्शक उन्हें देखे। इन लोगों ने कुछ देर पहले वोटों की अपील की थी। मैं समालखा विधानसभा के बूथ नंबर चौदह पर खड़ा हूं। मैं दिखाना चाहूंगा, इस बूथ पर सुबह सात बजे वोटिंग शुरू होनी थी, लेकिन किसी वजह से वोटिंग रुकी, तकनीकी खराबी बताई जा रही थी। उसके बाद करीब 20 मिनट विलंब हुआ और सात बजकर बाईस से तेईस मिनट पर मतदान शुरू हुआ। हालांकि प्रक्रिया देरी है, लेकिन वोटरों में यहाँ पर आप उत्साह देख सकते हैं।
बिल्कुल साफ तौर पर ये उत्साह देखा भी जाता है तस्वीरों में। प्रदीप, क्या लग रहा है कि अब की बार कुछ खास है इस चुनाव में? जो चुनाव आयोग है उसकी तैयारियां वाकई में दावों के मुताबिक है बूथ पर? चलिए फिर से कोशिश करेंगे जुड़ने की प्रदीप से। और फिलहाल जो तस्वीरें हैं वो लगातार सामने आ रही हैं। इससे पहले दिग्गज भी आपने देखे, दुष्यंत चौटाला को आपने देखा, कुलदीप बिश्नोई को आपने देखा, भूपेंद्र हुड्डा भी वोट डालने से पहले Khabrain Abhi Tak से बातचीत में बहुत कुछ कह गए, जीत का दावा उन्होंने किया। योगेश्वर दत्त आप देख पा रहे हैं, जो खिलाड़ी जो खेल में अपना नाम कमा चुके हैं, भारत का नाम रोशन कर चुके हैं, लेकिन असल अब इनकी लड़ाई है राजनीतिक। क्या इस राजनीतिक के दंगल में ये जीत पाएंगे, ये एक बड़ा सवाल है। और इस सवाल का जवाब भी जैसे कि हम लगातार कह रहे हैं कि 24 अक्टूबर की तारीख ही बताएगी, और जो हरियाणा की जनता है आज वो ईवीएम में कैद कर भी ये स्पष्ट कर देगी कि कितना मतदान हमने किया है और किस सरकार को अब की बार हरियाणा की जनता चुनने वाली है। तस्वीरों के माध्यम से आप देख रहे हैं कि करणदेव कंबोज देखे आपने, और वहां तस्वीरों में ये साफ तौर पर देखने को मिल सकता है कि जो तमाम दिग्गज, चाहे वो कैबिनेट मंत्री कविता जैन हो, करणदेव कंबोज हो, दुष्यंत चौटाला, सभी तस्वीरों में दिखाई दे रहे हैं कि अपने मत का इस्तेमाल कर रहे हैं।